है। आपकी कॉल कंट्रोल रूम से connect।
Hello, Phulariya toll plaza.
जी सर, क्षमा चाहूँगा, मैं आपको परेशान नहीं कर रहा हूँ, मैं मीडिया से हूँ और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ लोगों का ये कंप्लेन था कि आपने जो ये हेल्प डेस्क लगाया है, क्या ये सुचारू रूप से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, लोगों को मैं बताना चाह रहा हूँ। तो सर बताएंगे आप कि हम कहाँ पर अभी हैं और किस हेल्प डेस्क नंबर से कॉल किया हूँ।
सर मतलब क्या सर, क्या जानना चाहते हैं?
सर हम अभी जहाँ से आपके पास फ़ोन किए हैं, जहाँ से आपको कॉल लगाए हैं, अभी क्या बताएंगे लोकेशन मेरी आप?
यस सर, आप KM 54 LHS पे हैं, लेफ्ट हैंड साइड में KM 54 पे।
अच्छे, हाँ हाँ, सही बात है सर। क्या ये सर सुचारू रूप से काम कर रही है?
जी सर, बिल्कुल सुचारू रूप से काम कर रही है।
सर ये जो बॉक्स लगाया गया है आखिर क्यों लगाया गया? बता दूं आपको कि बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी फिलहाल ही में जापान गए थे और वहां से एक नई टेक्नोलॉजी लेकर के पर्यटन विभाग के लिए लाए हैं और वही टेक्नोलॉजी यहां पे काम कर रहा है और दिखाने के मैं तस्वीरें को। अभी हम पटना से बक्सर जा रहे थे तो रास्ते में हमको एक चीज़ दिखाई दिया जिसके बारे में आपको हम बताने जा रहे हैं। देखिए इधर एक हेल्प डेस्क लगा हुआ है और मैं चाहूँगा थोड़ा सा कैमरे में दिखाइए। ये हाईवे है जो पटना से चल करके बक्सर को जाती है। तो हमने सोचा कि आखिर ये बॉक्स जो लगाया गया है क्यों लगाया गया है, आखिर कैसे वर्क करता है या नहीं करता है। लोगों का ये आरोप भी लग रहा था कि ये जो बॉक्स है शोभा की वस्तु बनाई गई है, ये काम सही ढंग से नहीं करता है। तो उस चीज़ की मैं आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा। इसलिए जानकारी देने की कोशिश करूंगा कि जो हाईवे है, हाईवे पर घटनाएं कभी भी हो सकती है, किसी के साथ भी हो सकती है, चाहे वो गाड़ी संबंधित हो, चाहे जैसे भी। अगर आप पैदल भी जा रहे हैं, अगर कोई मुसीबत में है, या बाइक से भी जा रहे हैं तो कोई मुसीबत में है तो यहाँ पे आकर के कॉल कर सकते हैं। कॉल करने पर आपको हर संभव मदद किया जाएगा। लेकिन अब मैं यहाँ पे बात करके आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब यहाँ बात ये आ रही है कि बिहार सरकार कुछ न कुछ अलग कर रही है। हालांकि हाईवे है, हाईवे बनाने का टेंडर अलग होता है, लेकिन सरकार के माध्यम से अगर बन रही है तो सरकार क्रेडिट लेना जरूर चाहेगी कि ऐसी सुविधाएं अगर मिल रही है तो विदेशों में सुविधाएं पहले मिलती थी, मिलती है, अभी भी मिल रही है और अब बिहार में हर जगह मिलेगी। हालांकि सभी जगहों पर तो उपलब्ध नहीं है, पटना में उपलब्ध है, लेकिन अभी हम पटना बक्सर हाईवे पर हैं और ये जो रास्ता है कोइलवर होकर के निकलती है, उस रास्ते से हम आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग करके दिखाते हैं कि आखिर ये जो हेल्प डेस्क बॉक्स है ये काम कैसे करता है, या करता है या नहीं करता है। अगर करना है आपको, अगर आ गए हैं तो कैसे ये काम करेगा, सारी चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा और दिखाऊंगा सामने बिल्कुल कि ये इसमें आदमी बोलता है या नहीं बोलता है।
चलिए थोड़ा सा नज़दीक से दिखाइए। इसके बटन की फैसिलिटी मैं बता दूं आपको। ये जो बीच वाला है पुश बटन दिया गया है और ये जो है अगर जब बटन को दबा दीजिएगा तो ये रिंग होने लगेगा, तो समझिएगा लाइट लाल बत्ती जलने लगेगा इसमें। और जब कॉल रिसीव हो जाएगा, कॉल उधर से उठा लेंगे तो उठाने के बाद ये बत्ती जल जाएगी, समझिएगा कॉल मेरा कनेक्ट हो गया है। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ एक चीज़ कि अब इसको पुश करके हम देखेंगे और ये चीज़ जानकारी लेंगे, स्पष्ट होगा कि ये सही में वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। जानकारी बहुत ज़रूरी है। चलिए इसको हम पुश करते हैं कि आखिर क्या हमको रिजल्ट मिलता है।
कोइलवा बक्सर हाईवे पर आपका स्वागत है। आपकी कॉल कंट्रोल रूम से कनेक्ट की जा रही है। कोइलवा बक्सर हाईवे पर आपका स्वागत है। आपकी कॉल कंट्रोल रूम से कनेक्ट की जा रही है। कोइलवा बक्सर हाईवे पर आपका स्वागत है। आपकी कॉल कंट्रोल रूम से connect।
Hello, Phulariya toll plaza.
जी सर, क्षमा चाहूँगा, मैं आपको परेशान नहीं कर रहा हूँ, मैं मीडिया से हूँ। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ लोगों का ये कंप्लेन था कि आपने जो ये हेल्प डेस्क लगाया है, क्या ये सुचारू रूप से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, लोगों को मैं बताना चाह रहा हूँ। तो सर मत बताएंगे आप कि हम कहाँ पर अभी हैं और किस आपका किस हेल्प डेस्क नंबर से कॉल किया हूँ।
सर मतलब क्या सर, क्या जानना चाहते हैं?
सर हम अभी जहाँ से आपके पास फ़ोन किए हैं, जहाँ से आपको कॉल लगाए हैं, अभी क्या बताएंगे लोकेशन मेरी आप?
यस सर, आप KM 54 LHS पे हैं, लेफ्ट हैंड साइड में KM 54 पे।
अच्छे, हाँ हाँ, सही बात है सर। क्या ये सर सुचारू रूप से काम कर रही है?
जी सर, बिल्कुल सुचारू रूप से काम कर रही है।
सर ये जो बॉक्स लगाया गया है आखिर क्यों लगाया गया है, आप ही बताइए।
सर यहाँ पे ये बॉक्स इमरजेंसी कॉल के लिए, इमरजेंसी पर्पज के लिए लगाया, जैसे कि कोई भी गाड़ी अगर ब्रेकडाउन हो जाती है, किसी भी तरह की आपातकालीन स्थिति आती है, तो आप इस नंबर पे कॉल करके आप अपनी जो भी शिकायत मतलब प्रॉब्लम है वो बता सकते हैं और यहाँ से आपको 100% सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाया जाएगा।
हाँ हाँ सर, 24 घंटे ये सुविधा यहाँ पर उपलब्ध है?
जी सर, 100% 24 घंटे अवेलेबल रहता है, ये ऑनलाइन रहता है सर, आप कभी भी कॉल करके हेल्प ले सकते हैं।
अगर आपकी सुविधा के बारे में बात की जाए तो आप कौन कौन सी सुविधा लोगों को दे पाएंगे?
जैसे सर गाड़ी ब्रेकडाउन हो जाएगा तो सर उसके लिए क्रेन की सुविधा उपलब्ध है।
अच्छा
कोई अगर फर्स्ट एड की ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए सर डॉक्टर अवेलेबल है, एम्बुलेंस अवेलेबल है सर।
जी
और इस तरह से सर और भी कोई भी अगर परिस्थिति है तो हमारी पेट्रोलिंग टीम आपके पास तुरंत पहुंच के वहां पे आपकी मदद करने के लिए तैयार रहेगी।
सर, अगर आपको फ़ोन किया जाए तो कितने देर के बाद तुरंत आपकी टीम पहुंच जाएगी यहाँ?
जी सर, हमारी कोशिश ये रहती है जल्द से जल्द पहुंचने की। जैसे ही आपका कॉल आता है हम तुरंत पेट्रोलिंग टीम को इन्फॉर्म करते हैं, जो कि पेट्रोलिंग पे ही हाईवे पे रहते हैं, वो आपके लोकेशन पे तुरंत पहुंचते हैं सर, जितना जल्दी पॉसिबल हो सकता है।
सर ये हम जानना चाहेंगे जी, ये हेल्प डेस्क लगाया गया है बॉक्स, ये किसके माध्यम से लगाया गया है?
सर ये मीन्स किसके थ्रू लगवाया गया है सर?
क्या सर स्पष्ट नहीं हो पा रही है?
सर ये NHAI के थ्रू हाईवे के सपोर्ट सिस्टम के लिए लगवाया गया है सर।
अच्छा, हाईवे के सपोर्ट सिस्टम के लिए लगाया गया है सर।
जी सर।
चलिए सर, मैंने आपका कीमती समय ज़ाया किया, इसके लिए क्षमा चाहूँगा। बहुत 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 आभार आपको कि आपने मुझे जानकारी दी कि इस जो हेल्प डेस्क बॉक्स लगा है इससे लोगों को सहायता मिलेगी।
नहीं सर, कोई बात
और मैं चाहूँगा कि आपसे उम्मीद रखूँगा कि किसी भी यथासंभव अगर किसी भी व्यक्ति की परेशानी हो तो आप उसकी मदद करेंगे, इसलिए कि ये जो जगह है ये सुनसान, जी सर, ये जो जगह है सुनसान जगह है, इसलिए कि अगर कोई किसी की कोई घटना घट जाती है तो यहाँ पर शायद लोग नहीं मिल पाएंगे जल्दी से, इसलिए आपकी टीम को ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे।
जी सर। जी सर, हम आपकी सेवा के लिए ही यहाँ बैठे हैं सर। जी सर बिल्कुल।
चलिए सर, धन्यवाद सर। अब मैं बता दूं आपको कि ये जो लगाया गया है NHA 1 की तरफ से लगाया गया है, national highway की तरफ से, और सरकार कहीं ना कहीं क्रेडिट मिलना चाहिए सरकार को कि अगर सरकार में ऐसी बातें होती है तो सरकार को क्रेडिट मिलना चाहिए, क्योंकि अगर सरकार नहीं होती तो शायद ये हाईवे नहीं होता, अब हाईवे नहीं होती तो शायद ये हेल्प डेस्क नहीं लगा होता। लेकिन यहाँ पर कुछ अच्छे हो रहे हैं तो शायद सरकार की बहुत बड़ी इसमें भूमिका है जो करना चाह रही है, विदेश का रूपरेखा तैयार करने में लगी है हमारी बिहार सरकार। जैसे कि मैं बता दूं आपको कि बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी फिलहाल ही में जापान गए थे और वहां से एक नई टेक्नोलॉजी लेकर के पर्यटन विभाग के लिए लाए हैं और वही टेक्नोलॉजी यहां पे काम कर रहा है और दिखाने के मैं तस्वीरें कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप हाईवे पर आते हैं तो अगर किसी भी मुसीबत में फंस जाते हैं तो आपको हर जगह ये हेल्प डेस्क मिलेगा और हेल्प डेस्क में आप जा करके कॉल करके आप सारी जानकारियां ले सकते हैं, सारे हेल्प ले सकते हैं, जितना यथासंभव होगा NHA का वो अपना पूरा करेगा। इसी के साथ मेरा प्रयास कैसा लगा जरूर बताइए कमेंट करके। बहुत बहुत शुक्रिया, आभार, जय हिंद।